नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। साल 2022 के अगस्त महीने में रातों रात बीजेपी को सत्ता से बाहर का रास्ता दिखाकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने तेजस्वी यादव के साथ मिलकर bihar में महागठबंधन की सरकार बना ली, जिसके बाद महागठबंधन की सरकार को अभी छह महीने ही हुए हैं कि इस रिश्ते में फूट पड़ती हुई नजर आ रही है। जदयू के वर्तमान संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने भी यहां तक कह दिया कि महागठबंधन की सरकार बनने के वक्त आरजेडी और जेडीयू में डील हुई थी, जिसका जवाब नीतीश कुमार दे कि आखिरकार उनके बीच लालू यादव के साथ क्या डील हुई थी, तेजस्वी यादव के साथ क्या बातें हुई थी। उस बयान के बाद bihar की सियासत में भारी बवाल देखने को मिल रहा है। उपेंद्र कुशवाहा पर तरह-तरह की बयानबाजी की जा रही है। खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने उपेंद्र कुशवाहा को लेकर बड़ी बातें कही है और अब आरजेडी ने जदयू के संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के इस सवाल का जवाब दे दिया है। आरजेडी ने बता दिया है कि महागठबंधन की सरकार बनते वक्त नीतीश लालू के बीच आखिर वो कौन सी डील हुई थी जिस पर अब सवाल उठाए जा रहे हैं, तो जानते हैं। दरअसल प्रदेश राजद प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने जदयू नेता उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा महागठबंधन सरकार बनाने को लेकर हुए डील की बाबत सवाल किए जाने पर कहा कि ये डील bihar की 12 करोड़ जनता के भविष्य को सजाने एवं संवारने को लेकर हुई है। सोमवार को पार्टी कार्यालय में मीडिया से बातचीत में कहा कि 10 लाख रोजगार देने का वादा था तेजस्वी जी का, जब महागठबंधन की सरकार बनी तो ये 20 लाख हो गया। मुख्यमंत्री ने 10 लाख और रोजगार की व्यवस्था करने की बात कही, यही डील है। जनता की सरकार बनी है। महागठबंधन के सर्वमान्य नेता लालू प्रसाद यादव, नीतीश कुमार एवं तेजस्वी यादव है। बहरहाल जदयू के राष्ट्रीय संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा के ताबड़तोड़ बयानबाजी और विद्रोही तेवर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने दो टूक कहा है कि उनके बयानों से हमें कोई लेना देना नहीं, उनके मन में जो आ रहा है वो बोल रहे हैं। बता दें कि एक दिन पूर्व जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह ने भी उपेंद्र कुशवाहा के बयान को खारिज करते हुए कहा था कि जदयू का कोई भी नेता भाजपा के संपर्क में नहीं है, जो थे उन्हें चिन्हित कर लिया गया है और वो हमारे पार्टी से विदा हो गए हैं। जदयू जहां एक तरफ ये कह रही है कि भाजपा से जदयू का कोई भी नेता संपर्क में नहीं है और जो भी भाजपा की तरफ झुकाव कर रहा था उसे पार्टी से विदा कर दिया गया है, वहीं दूसरी तरफ आरजेडी के प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी ने उपेंद्र कुशवाहा के सवालों का जवाब देते हुए ये कहा कि हाँ, डील हुई थी, डील इस बात की हुई थी कि किस तरह bihar में आगे बढ़ना है, bihar के लोगों को आगे बढ़ाना है, स्वस्थ bihar स्वच्छ bihar का जो सपना तेजस्वी यादव ने देखा है उसे कैसे पूरा करना है, लोगों को रोजगार और नौकरी देने के वादों को किस तरीके से पूरा करना है। और यही डील हुई थी जेडीयू और आरजेडी में, जिसके बदौलत सरकार बनी है ताकि bihar का विकास हो सके। अब देखना यह है कि आरजेडी के इस जवाब से क्या उपेंद्र कुशवाहा संतुष्ट हो पाते हैं या उनकी तरफ से एक नई तीर कमान से छोड़ी जाती है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।